नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Rainbow मतलब इन्द्रधनुष कैसे बनता है और उसके पीछे का क्या साइंस होता है, कैसे इन्द्रधनुष बनता है, वो हमें अलग अलग रंगों में क्यों दिखाई देता है और जो रंग दिखाई देते हैं उसके पीछे क्या साइंस साइंस होता है उसको हम जानने का प्रयास करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी इस वीडियो को। देखिए, इन्द्रधनुष तब बनता है जब सूर्य की किरणें बारिश की बूंदों से होकर गुजरती हैं। जब सूर्य की किरणें बारिश की बूंदों से होकर गुजरती हैं तब इन्द्रधनुष बनता है। इसके पीछे प्रकाश का परावर्तन, अपवर्तन और प्रकीर्णन का सिद्धांत काम करता है। तीन चीज़ें काम करती हैं। पहला हो गया परावर्तन, अपवर्तन, दूसरा, तीसरा प्रकीर्णन। तो एक एक करके इन सबको देखते हैं। देखिए, मैं आपको पहले ग्राफ के माध्यम से समझाने की कोशिश करता हूँ। देखिए, ये है हमारा सनलाइट, ठीक है। सनलाइट में आपको पता ही होगा सात तरह के रंग होते हैं, ठीक है। इस तरह के ये जो रंग आप देख रहे हैं, ये सात तरह के रंग प्रकाश, सूर्य के जो प्रकाश होता है उसमें पाए जाते हैं। लेकिन ये सात कलर मिलके एक सफ़ेद प्रकाश बनाते हैं जो हमें सूर्य का प्रकाश देखने को मिलता है। तो देखिए, जब सूर्य का प्रकाश पानी की बूंद में एंटर करता है तो जो प्रकाश होता है वो अलग अलग रंगों में डिवाइड हो जाता है, ठीक है। वो जब डिवाइड हो जाता है तो वो जब अपवर्तन होता है, हमें दिखाई देता है, तब हमें अलग अलग रंगों का Rainbow, इस टाइप का Rainbow हमें दिखाई देता है। इसको मैं और स्पष्ट तरीके से समझाता हूँ। देखिए, सूर्य का प्रकाश आया, काय में, ड्रॉप में आया, पानी की बूंद में आया, ठीक है। सूर्य का प्रकाश आया मतलब रिफ्रैक्शन हुआ, फिर वहाँ पे रिफ्लेक्ट होगा, ठीक है। जब रिफ्लेक्ट होगा, जैसे जब रिफ्रैक्शन होगा तब अलग अलग रंगों में, सात अलग अलग रंगों में डिवाइड हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, फिर रिफ्रैक्शन होगा, रिफ्रैक्शन होगा तो ऑब्जर्वेशन होगा, मतलब दिखाई देगा वो हमें, तो वो इस तरह का दिखाई देने लगता है, ठीक है। इस तरह का Rainbow हमारा बन जाता है सात कलर का, ये सात कलर का है, व्हाट वी सी, इस तरह का हमें दिखाई देता है। फिर से समझिए, प्रकाश, सूर्य का प्रकाश ड्रॉप में गया, मतलब जो पानी की बूंद है उसमें गया, रिफ्रैक्शन हुआ, प्रकाश जो था सूर्य का वो सात अलग रंगों में डिवाइड हो गया, उसके बाद रिफ्रैक्शन हुआ जिससे हमें इस तरह का Rainbow दिखाई दिया, ठीक है। आगे हम थ्योरी से समझते हैं। देखिए, प्रकाश का अपवर्तन पहला सिद्धांत था। जब सूर्य की किरणें बूंदों में प्रवेश करती हैं तो उनका मार्ग बदलता है, यानी अपवर्तन होता है, ठीक है। जब पानी की बूंदें, सॉरी, सूर्य का प्रकाश पानी की बूंद में जाता है तो वह अपना मार्ग बदल लेता है, ठीक है। ये होता है। दूसरा है हमारा प्रकीर्णन, मतलब पानी की बूंदों के अंदर प्रकाश की किरणें अलग-अलग रंगों में बढ़ जाती हैं। ये है पानी की बूंद और ये है सूर्य का प्रकाश। ये जब इसमें जाता है तो अलग-अलग रंगों में ये बढ़ बदल जाता है, क्योंकि सफ़ेद प्रकाश सात रंगों से मिलकर बनता है। मैंने आपको पहले ही बताया, सफ़ेद जो सूर्य का प्रकाश है वो सात रंगों से मिलकर बनता है। वो रंग हैं लाल, नारंगी, पीला, हरा, नीला, इंडिगो और बैगनी। ये अलग-अलग रंगों में बांटना ही प्रकाश प्रकीर्णन कहलाता है, ठीक है। दूसरा हो जाता है हमारा परावर्तन, मतलब दिखाई देना।
इसके बाद ये रंग बूंदों के अंदर परावर्तित होते हैं और जब ये बाहर आते हैं तो एक यार्क, इस तरह का यार्क, ये आप देखिए यहाँ पे बना हुआ है, यार्क वक्राकार आकार में सात रंगों का इंद्रधनुष दिखाई देता है। इस तरह का हमें इंद्रधनुष देखने को मिलता है। तो इंद्रधनुष के पीछे ये साइंस थी, इस वजह से हमें सात रंग के इंद्रधनुष, सात रंग का जो इंद्रधनुष होता है वो हमें दिखाई देता है। इस प्रक्रिया के कारण ही हमें इंद्रधनुष इंद्रधनुष दिखाई देता है। तो मुझे लगता है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, इसमें आपको कुछ ना कुछ जानकारी ज़रूर मिली होगी। और अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।